Hello friends, welcome to Sonisvision Legal channel. आज की वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताऊंगा non disclosure agreement के बारे में कि क्या होता है, क्यों ये जरूरी है बिजनेस के अंदर करना। देखो फ्रेंड्स, अगर आप लोग कोई भी तरह का बिजनेस कर रहे हो ना, तो आपके पास उस बिजनेस रिलेटेड इंफॉर्मेशन होती है। वो ऐसी इंफॉर्मेशन होती है जो किसी और के पास नहीं होती है, तभी तो आप बिजनेस में एक्सेल कर पा रहे हो। अब हो सकता है आप शूज़ का बिजनेस कर रहे हो, कपड़ों का बिजनेस कर रहे हो, कंप्यूटर का बिजनेस कर रहे हो या किसी भी तरह का बिजनेस कर रहे हो। होता क्या है, आप ट्रेनिंग लेते हो, इन्फॉर्मेशन लेते हो, नुकसान खाते हो, नॉलेज लेते हो, उसके बाद तो बिजनेस को सक्सेसफुल बना पाते हो। फिर उसके बाद आप फ्रेंचाइज बांटते हो, उसके बाद या तो आप एम्प्लॉयज़ को हायर करते हो। अब दिक्कत क्या आती है, आपने किसी एम्प्लॉय को रखा, फ्रेंचाइजी दी, किसी को पार्टनर बनाया, अगर उसने आपके बिजनेस की क्रिटिकल इन्फॉर्मेशन मार्केट में लीक कर दी तो, जैसे कि आप परचेजिंग कैसे करते हो इतनी सस्ती, सेल्स कैसे करते हो, ऑपरेशन कैसे हैंडल करते हो, बहुत क्रिटिकल इन्फॉर्मेशन होती है बिजनेस के अंदर। अब उसी इन्फॉर्मेशन को बचाने के लिए, ट्रेड सीक्रेट को डेवलप करने के लिए एनडीए साइन कराया जाता है। देखिए कोका कोला आपको पता है इतनी बड़ी ब्रांड कैसे बना, जो उनका सीक्रेट फार्मूला और रेसिपी है ना, आज तक किसी को नहीं पता वर्ल्ड के अंदर। तो कोका कोला जो कंपनी है, जो मालिक है, उसने हर एम्प्लॉय से जो उस रेसिपी को जानता है ना, उनसे वो एनडीए साइन करवाते हैं। हर बड़ी कंपनी इसका यूज़ लेती है। मैकडोनल्ड्स भी एनडीए साइन करवाता है उन एम्प्लॉयज़ के साथ जो उसकी रेसिपी को जानते हैं सॉसेस की। डोमिनोज, पिज्जा हट, हर बड़ी कंपनी एनडीए का यूज़ करती है अपने बिजनेस के क्रिटिकल इन्फॉर्मेशन को प्रोटेक्ट करने के लिए, पेटेंट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए और ट्रेड सीक्रेट को प्रोटेक्ट करने के लिए। इवन अगर आप किसी पेटेंट के ऊपर वर्क कर रहे हो, टेक्नोलॉजी के ऊपर वर्क कर रहे हो जो अभी तक रजिस्टर्ड नहीं है, जिसका डेवलपमेंट फेज चल रहा है, तो वहाँ पे भी एनडीए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है। क्योंकि देखिए, आपने किसी इंजीनियर्स को हायर करा, टीम बनाई, एक चीज़ पर आप वर्क कर रहे हो, पेटेंट फाइल नहीं हुआ है क्योंकि अभी तक टेक्नोलॉजी पूरी डेवलप नहीं हुई है, किसी ने उस टेक्नोलॉजी को लीक कर दिया मार्केट के अंदर, तो आपको तो पूरा नुकसान हो गया। इसलिए एनडीए साइन कराया जाता है। अब एनडीए में कौन-कौन से पॉइंट्स मेंशन होने चाहिए और कितने Types के एनडीए होते हैं, सारी इन्फॉर्मेशन मैं इस वीडियो के अंदर देने वाला हूँ। सबसे पहली चीज़, दोनों पार्टीज़ का नेम आएगा। दूसरी चीज़, टाइप ऑफ इंफॉर्मेशन, कि कौन सी इन्फॉर्मेशन आप सामने वाले साथ शेयर कर रहे हो और किस मोड से शेयर कर रहे हो, ईमेल से, व्हाट्सएप से, ओरली, रिटर्न, कैसे शेयर करोगे, हर चीज़ मेंशन होनी चाहिए। तीसरी चीज़ आपको मेंशन करानी पेनल्टी क्लॉज, कि अगर सामने वाला इस एग्रीमेंट को ब्रीच करता है तो पेनल्टी कितनी लगेगी। पेनल्टी क्लॉज मेंशन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और अमाउंट हमेशा स्पेसिफिक रखो, क्योंकि क्या होता है, आपने फ्यूचर के अंदर बोला कि मेरे को एक करोड़ का लॉस हो गया, सामने वाला कह रहा है दस लाख का लॉस ही हुआ है, तो वहाँ पर डिस्प्यूट आ गया। ये नेचर होता है सिविल डिस्प्यूट का, फ्री मैटर कोर्ट में जाएगा, बीस साल तक पेंडिंग पड़ा रहेगा। इसलिए पेनल्टी का अमाउंट फर्स्ट डे से ही मेंशन करा दो। पेनल्टी का अमाउंट क्लियर होना, मेंशन होना, टर्म्स के अंदर लिखा होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद डिस्प्यूट होता है तो उसका रेजोल्यूशन कैसे होगा, कोर्ट का जुरिडिक्शन क्या होगा, सारी इन्फॉर्मेशन उस एग्रीमेंट के अंदर मेंशन होनी चाहिए। और आप पेटेंट्स, ट्रेड सीक्रेट्स, कुछ भी उसको आप शेयर कर रहे हो, इन्फॉर्मेशन दे रहे हो, सारी इन्फॉर्मेशन उसके अंदर मेंशन कराओ। अब एनडीए कितने टाइप के होते हैं? एनडीए तीन टाइप के होते हैं। सबसे पहला यूनिलैटरल। अब यूनिलैटरल एनडीए क्या होता है? देखिए, जब आप एनडीए अपने एम्प्लॉय से, फ्रेंचाइज पार्टनर से साइन करवाते हो तो उसको यूनिलेटरल बोलते हैं। मतलब आप उसको इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहे हो, वन वे ऑफ कम्युनिकेशन रहेगा इन्फॉर्मेशन का, उसको बोलते हैं यूनिलेटरल। दूसरे टाइप का एनडीए होता है बायलैटरल। अब इसके अंदर क्या होता है, जब दोनों साइड से इन्फॉर्मेशन शेयर हो रही हो, हो सकता है कोई दो कंपनी मिलकर एक पेटेंट के ऊपर, टेक्नोलॉजी के ऊपर वर्क कर रही हो, दोनों कंपनीज अपने अपनी इन्फॉर्मेशन शेयर करेगी, तो वहाँ पे आता है यूनिलेटरल। फिर तीसरा आता है मल्टीलेटरल। अब ये क्या होता है, देखिए जहाँ पे तीन या तीन से ज़्यादा लोग इन्वॉल्व हो जाते हैं एनडीए के अंदर, मतलब तीन कंपनीज मिलकर एक टेक्नोलॉजी पे वर्क कर रही है, वो आपस में तीनों कंपनीज इन्फॉर्मेशन को शेयर करेगी, तो वह मल्टीलेटरल एग्रीमेंट आता है। उसमें रिक्वायरमेंट क्या, तीन प्लस कंपनीज होनी चाहिए, तीन प्लस लोग होने चाहिए, मिनिमम तीन रिक्वायरमेंट है, तो वहाँ पर मल्टीलेटरल एग्रीमेंट बनता है एनडीए के अंदर। सो फ्रेंड्स, ये था Types of NDA, कौन कौन से Types of NDA होते हैं, कौन कौन से क्रिटिकल क्लॉजेज हैं जो आपको मेंशन कराना जरूरी है। और फाइनली जब आपको इसको साइन करवाना है ना, तो इसको वाइट पेपर के ऊपर साइन मत कराओ, इसको स्टैम्प पेपर के ऊपर साइन करो। देखो वाइट पेपर के ऊपर ही वैलिड रहता है, बट उसकी वैलिडिटी बहुत कम होती है, कोर्ट के अंदर प्रूफ करना मुश्किल पड़ता है। और कहीं पे डिस्प्यूट हुआ, कमर्शियल कोर्ट के अंदर जाना है, तो पॉइंट्स उठते हैं कि स्टैम्प पेपर पे क्यों नहीं है, नोटरी क्यों नहीं है, विटनेस क्यों नहीं है। तो आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ के स्टैम्प पेपर के ऊपर साइन कराना है। कितने? फाइव हंड्रेड रुपीज़ के स्टैम्प पेपर पे। उसके बाद पचास रुपये से लेकर सौ रुपये के बीच में उसके ऊपर नोटरी हो जाएगी, दोनों पार्टीज के साइन हो जाएंगे और दो विटनेस के साइन भी करा लो और ये एग्रीमेंट पक्का हो जाएगा। अब विटनेस कौन हो सकती है, एक तो आपकी साइड से विटनेस होगी और एक विटनेस सामने वाले की तरफ से होगी। तो आप दो विटनेस लगाओ, एक विटनेस खुद की लाओ और सामने वाले को बोलो एक विटनेस तो खुद लेकर आ, जिससे उसकी तरफ से भी विटनेस आए। तो हाँ, वो एग्रीमेंट और मजबूत हो जाएगा। जो आपका लॉयर होगा ना लिटिगेशन के अंदर, उसको और मदद मिलेगी एंड जल्दी आपको कोर्ट से डिसीजन मिलेगा। सो फ्रेंड्स, मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। सारी इन्फॉर्मेशन जो मैंने इस वीडियो के अंदर दी वो आपके लिए काम की होगी। अगर आपके मन में डाउट है ना, मन में मत रखो, नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर कमेंट करो, कमेंट सेक्शन खुला है, हमसे आप कमेंट सेक्शन के अंदर पूछो, मेरी टीम आपको हर कमेंट का आंसर देगी। आपने इस वीडियो को यहाँ तक देखा, हम लोगों को इतना प्यार एंड सपोर्ट दिया, उसके लिए धन्यवाद।